Hello guys, welcome back to the channel. Guys आज मैं बात करूंगा कि ये जो EZVIZ का कैमरा है जिसका मॉडल नंबर है H6C Pro, ये कैमरा मार्केट में नया आया है और इस कैमरे को कनेक्ट करने के लिए जो एप्लीकेशन इंस्टॉल होती है वो है EZVIZ। तो आप इस कैमरे को किस तरीके से फ़ोन पे कनेक्ट करोगे। अब देखिए, इसको कनेक्ट करने का जो बेस्ट तरीका है वो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। काफ़ी अच्छे तरीके से आपको इस वीडियो में समझ में आने वाला है कि भाई आप इस कैमरे को आराम से घर पे खुद ही कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। बहुत ईजी तरीके से लेके चलूँगा आपको। वीडियो पे अगर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, लाइक करना मत भूलना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए गाइस, सबसे पहले क्या करना है आपको, आपका जो कैमरा है उसको ऑन करना है। ये पावर केबल है, इसके हेल्प से आपने ऑन कर लेना है। ऑन होने के बाद में देखिए कैमरा जब ऑन होएगा तो इस तरीके से नोटिफिकेशन लाइट ब्लिंक करेगी। ब्लिंक करनी चाहिए। इनकेस ये ब्लिंक नहीं करती है तो आपको यहाँ पर ये जो रीसेट का बटन है इसको प्रेस करके रखना पड़ेगा कुछ सेकंड, लगभग आप समझ लीजिए Five to six second आपको होल्ड करना पड़ेगा इसको पकड़ के रीसेट वाले बटन को, तो ये रीसेट हो जाएगा और इस तरीके से फिर से ये ऑन हो जाएगा।
Reset successfully.
अभी देखिए रेड लाइट ब्लिंक कर रही है। अभी उसके बाद में जब ये थोड़ा रोटेट करने के बाद में स्टॉप होएगा तो देखिए उसके बाद कैमरा इस तरीके से ब्लू लाइट ब्लिंक करेगा। इसका मतलब कैमरा एक्टिवेट है आपके मोबाइल पे, आपके यूज़र आईडी पे कनेक्ट होने के लिए। अब क्या करना है आपको, यहाँ पर रहा ये आपका मोबाइल, आपने इसमें ऐड डिवाइस का ऑप्शन आपको शो हो रहा होगा यहाँ पर अच्छे से। तो यहाँ पर ऐड डिवाइस के ऑप्शन पर जैसे आप जाएंगे, यहाँ जाने के बाद में आपको इस तरीके से कुछ कैमरों की या बाकी और कुछ डिवाइसेस की लिस्ट मिलेगी। तो आपने सिर्फ कैमरा पे जाना है। कैमरा पे जाने के बाद में इस तरीके से स्कैनिंग का ऑप्शन जो है वो ओपन हो जाएगा। आप देख रहे हैं स्कैनिंग का ऑप्शन ओपन हो चुका है। आपने क्या करना है, नीचे यहाँ पर जो स्कैन है, स्कैनर है इसका, उसको आपने स्कैन कर लेना है। ये इसका स्कैनर है, इसको आपने स्कैन कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने स्कैनर जो है उसको स्कैन कर लिया है और यहाँ पर डिवाइस आ चुका है इस तरीके से। अब आपने करना है डिवाइसेस पावर ऑन पे क्लिक करना है। ये जो ब्लू ये जो ऑप्शन है यहाँ पर क्लिक करना है तो टिक लग जाएगा। अब आपने नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट करके आपने स्टार्ट कर देना है यहाँ पर। अब यहाँ पर आपने एक ऑप्शन देखा होगा कि इंडिकेटर फ्लैशेस ब्लू, तो वो वेरीफाई कर लेना है। इंडिकेटर ब्लू फ्लैश फ्लैश कर रहा है, इंडिकेटर ब्लू फ्लैश कर रहा है, तो आप आपने इसको क्लिक कर लेना है, सेलेक्ट कर लेना है, नेक्स्ट कर लेना है। इसके बाद में जो भी आपका वाईफाई का नेटवर्क हो वो यहाँ पर आ जाएगा। इनकेस नहीं आता तो आप स्विच नेटवर्क भी करके जो भी आपके वाईफाई के नेटवर्क है आपने उनको सर्च कर लेना है और सेलेक्ट कर लेना है।
इस तरीके से आप कर सकते हैं। रिफ़्रेश कर देंगे तो और, और भी जो वाईफाई के नाम है वो या जो भी आपका वाईफाई है वो सर्चेबल हो जाएगा। और यहाँ पर आपका जो भी वाईफाई होगा आपने उसको सेलेक्ट कर लेना है कुल मिला के। तो यहाँ पर ये वाईफाई है, मैं इसको कनेक्ट कर लेता हूँ। वाईफाई का पासवर्ड आपने यहाँ पर डालना है, पासवर्ड बिल्कुल करेक्ट डालना है। और पासवर्ड डालने से पहले ये श्योर कर लेना जो आपका वाईफाई है वो टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ वाला ही होना चाहिए, फाइव गीगाहर्ट्ज़ भी ये काम नहीं करने वाला। तो अभी मैं पासवर्ड डाल लेता हूँ। तो ये इस तरीके से मैंने पासवर्ड डालने के बाद में इसको नेक्स्ट का जो ऑप्शन है वो कर दिया है। अभी वाईफाई से कनेक्ट हो रहा है डिवाइस। अभी आप यहाँ पे देखिए
Connecting to Wi-Fi.
Connecting Connecting to wifi का आपको जो साउंड है वो सुनाई दिया।
Please wait.
यहाँ
Wi-Fi connected.
Wifi connected, यहाँ पर कैमरे का जो नाम है वो आ चुका है H six C. और आपने इसको मॉडिफाई करना है, जो भी आप
Platform registration successful.
जो भी आपने इसको नाम देना है वो आप दे सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर इसको आप कोई कस्टम नेम भी आप डाल सकते हैं यहाँ पर कोई, या फिर जो बाय डिफ़ॉल्ट आते हैं वो डाल सकते हैं। मैं समथिंग लिविंग रूम ही डाल लेता हूँ अगर, तो नेक्स्ट कर देते हैं।
Configuration complete. Welcome to EZVIZ.
देखिए यहाँ पर ये कैमरा कनेक्ट हो चुका है। अब कैमरा कनेक्ट हो गया है यहाँ पर। और अब उसके बाद में आपको कुछ ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे। पहला ऑप्शन आपको दिख रहा है यहाँ पर डिवाइस का क्यू आर कोड। तो डिवाइस का क्यू आर कोड आप सेव कर लें, ये सेव का ऑप्शन आता है, सेव कर लेंगे आप तो जो क्यू आर कोड है वो सेव हो चुका है आपकी मोबाइल की एल्बम में, गैलरी में। वो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगा नेक्स्ट टाइम जब आप इसको इंस्टॉल कर चुके होंगे तो आपको उस क्यू आर कोड से ही आप कर लेंगे, आपको इसको उतारने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कैमरे की। उसके बाद में देखिए यहाँ पर कुछ सेटिंग्स दी गई हैं जिनको आपने एडजस्ट करना हो तो कर सकते हैं। ऑडियो आप आपको ऑन चाहिए, यानी कि ऑडियो रिकॉर्डिंग चाहिए, वो आप यहाँ पर रख सकते हैं ऑन या ऑफ, ये आपकी चॉइस के ऊपर है। अब आपने इसको अगर अपसाइड डाउन लगाया है जिस तरीके से अब ये कैमरा रखा हुआ है, ये टेबल टॉप है और अपसाइड डाउन होता है इस तरीके से यहाँ पर, तो अपसाइड डाउन होने के बाद में कैमरा जो है ना आपको उल्टा ही नज़र आएगा, यहाँ पर 180 डिग्री टर्न हुआ नज़र आएगा। अब आपने इसको सही करना हो तो आपने फ्लिप इमेज वाला जो ऑप्शन है उसको आपने क्लिक कर देना है, तो आपके कैमरे की जो इमेज है बिल्कुल ठीक बन जाएगी। अभी देखिए बिल्कुल ठीक इमेज बन चुकी है। उसके बाद में यहाँ पर डिवाइस का जो नेम है वो आ जाता है, टाइम जोन ये ऑटोमेटिक सही ले लेगा, आपने करना है तो उसको चेंज कर सकते हैं, अगर नहीं सही लेता है नेक्स्ट का ऑप्शन कर देना है। अब यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन नज़र आएगा जिसमें कि आपने इसका एनक्रिप्शन पासवर्ड जो है वो चेंज करना है तो कर सकते हैं। एनक्रिप्शन पासवर्ड होता है जो आपके पीछे यहाँ पर लिखा होता है डिवाइस के, ये काफ़ी ज़्यादा सिक्योरिटी पर्पज़ जो है एनक्रिप्शन पासवर्ड है, ये आपने चेंज I think कर देना चाहिए, पर याद भी रखना जो बनाया है। तो वो डालेंगे, एक बार फिर से डालेंगे यहाँ पर अब देखिए यहाँ पर जो है ना पासवर्ड ये जो बनाएंगे इसका एक कंडीशन है कि आपके एट टू सिक्सटीन कैरेक्टर की लेंथ होनी चाहिए और पासवर्ड आपका जो lower case letters, upper case letters और डिजिट और सिंबल इन सब में होना चाहिए। ठीक है, ये आपने बना लेना, नहीं बनाना है तो आप यहाँ पर बैक जा सकते हैं। और ये अब इस तरीके से कैमरा आपका कनेक्ट हो गया और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कैमरा वर्किंग मिल जाएगा। इस तरीके से कैमरा कनेक्ट हो चुका है। बाकी सभी ऑप्शन मैंने और वीडियो में बता रखे हैं, बाकी ये सभी ऑप्शन है, इसको रोटेट कर सकते हैं इस तरीके से, अप डाउन रोटेट सब कर सकते हैं। और ये सभी ऑप्शन आते हैं, इनको आप यूज़ कर सकते हैं। ये मेमोरी कार्ड का ऑप्शन यहाँ पर रहेगा, मेमोरी कार्ड डालेंगे तो रिकॉर्डिंग यहाँ पर आएगी, ये क्लाउड की रिकॉर्डिंग यहाँ पर आएगी। बाकी सभी ऑप्शन है, इन ऑप्शन के बारे में किसी और वीडियो में बात करेंगे। गाइज इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छे से समझ आई हो, आपको अच्छे से समझ में आया हो कि आपको EZVIZ के कैमरे को किस तरीके से कनेक्ट करना है। सभी चीज़ें मैंने क्लियर की। कोई आपके डाउट हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। और इसी तरीके की और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।